नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है आज 11 अक्टूबर 2024 शुक्रवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान शिक्षा मंत्री मदन दिलावर पर मधुमक्खियों का अटैक किया। मधुमक्खियों ने मंत्री और अन्य लोगों को डंक मारा। भैंसरोडगढ़ पंचायत समिति का निरीक्षण करते समय घटना बताई जा रही है। आनन फानन में मंत्री मदन दिलावर को लेकर अस्पताल पहुंचे। मंत्री मदन दिलावर को इंजेक्शन लगाए गए। मंत्री मदन दिलावर का ब्लड प्रेशर बढ़ा। मंत्री मदन दिलावर आज भैंसरोडगढ़ क्षेत्र के दौरे पर थे। मंत्री मदन दिलावर श्रीपुरा में आयोजित कार्यक्रम में शिरकत करने आए थे। बांग्लादेश में लगातार हिंदू विरोधी गतिविधियां हो रही है। ताजा मामला बांग्लादेश के हिंदू मंदिर में मुकुट चोरी होने का है। यह मुकुट खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मार्च 2021 में अपनी बांग्लादेश यात्रा के दौरान भेंट किया था। यह मुकुट चोरी हो गया था। इस घटना पर भारत ने कड़ा ऐतराज जताया है। भारत ने बांग्लादेश से दो टूक कहा है कि इस घटना की जांच कराई जाए और दोषियों को सजा मिले। बांग्लादेश में शेख हसीना को सत्ता से हटाए जाने के बाद से ही अराजकता का माहौल है। यही कारण है कि सतखीरा के श्यामनगर में जोशरेश्वरी मंदिर में काली माता का मुकुट चोरी हो गया। भारत ने मंदिर में मुकुट चोरी होने के मामले को गंभीरता से लिया है। इस घटना पर चिंता जताते हुए बांग्लादेश के कानून प्रवर्तन अधिकारियों से इस मामले की जांच करने और दोषियों को सजा देने की अपील की है। सूत्रों के अनुसार चोरी की घटना पर उचित कदम उठाने को लेकर भारतीय उच्चायोग बांग्लादेश के अधिकारियों से सतत संपर्क में है। नोएल टाटा को टाटा ट्रस्ट का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है। टाटा ट्रस्ट की शुक्रवार को हुई बैठक में सर्वसम्मति से यह फैसला लिया गया। यह बात मीडिया की एक रिपोर्ट में कही गई है। नोएल टाटा रतन टाटा के सौतेले भाई हैं। टाटा ट्रस्ट की शुक्रवार को दो मीटिंग्स हुई। एक बैठक में रतन टाटा को श्रद्धांजलि देने के लिए और दूसरी मीटिंग नए चेयरमैन की नियुक्ति के लिए हुई। बता दें कि रतन टाटा का देहांत बुधवार को देर रात मुंबई में हुआ। उनका अंतिम संस्कार कल यानी गुरुवार को हुआ। राजस्थान में उदयपुर जिले के सायरा थाना क्षेत्र में आज सुबह एक अंधेड़ व्यक्ति पर हमला करने वाले लेपर्ड को ग्रामीणों ने पीट पीट कर मार दिया। पुलिस ने बताया कि कमोल गांव में शुक्रवार सुबह देवाराम गमेती के मकान से सटे बाड़े में फंसे बहन के बछड़े को तेंदुए ने हमला किया। इस पर देवाराम बाड़े में गया तो तेंदुए ने उस पर हमला कर दिया, जिससे उसके दोनों हाथ जख्मी हो गए। सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा 2021 पेपर लीक मामले में नया खुलासा हुआ है। इसका पेपर राजस्थान के साथ ही हरियाणा की गैंग के पास भी पहुंचा था। हरियाणा की गैंग ने लाखों रुपए लेकर एसआई भर्ती परीक्षा का पेपर अभ्यर्थियों को बेचा था। गिरफ्तार आरोपी ट्रेनी एसआई ने पूछताछ में हरियाणा गैंग के पास पेपर होने का खुलासा हुआ है। एडीजे वीके सिंह ने बताया, तीन ट्रेनी एसआई ने हरियाणा की गैंग से 20-20 और 40 लाख रुपए लेकर पेपर खरीदा था। इनमें अलवर के कोकिला निवासी रेणु कुमारी चौहान, झुंझुनू के नूनिया गोठड़ा निवासी मोनिका जाट, श्री माधोपुर के अचीतगढ़ स्थित हरदास का बाग निवासी सुरजीत सिंह यादव और अलवर के राजदोकी निवासी नीरज कुमार यादव शामिल हैं।
दौसा की शालावास जेल एक बार फिर सुर्खियों में है। यहाँ पुलिस ने कार्रवाई करते हुए जेल में नशे की सप्लाई करते आरएसी जवान को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार जवान रामनाथ सुरक्षा प्रहरी के रूप में शालावास जेल में तैनात था। उसके कब्जे से पुलिस टीम ने बड़ी मात्रा में नशे का सामान, बीड़ी, सिगरेट आदि बरामद किए हैं, जबकि नशे की सप्लाई करने वाले दो अन्य लोग पुलिस को देख फरार हो गए। एसपी रंजीता शर्मा के निर्देशन में हुई बड़ी कार्रवाई के बाद से विशेष जेल में खलबली मची हुई है। हाल ही में गृह विभाग की समीक्षा बैठक में मुख्यमंत्री bhajanlalsharma ने जेलों में संदिग्ध गतिविधियों को लेकर सख्ती बरतने के निर्देश दिए थे। इसके बाद दौसा पुलिस में विशिष्ट केंद्रीय जेल शालावास की निगरानी की ओर अवैध रूप में नशे की सप्लाई करते जेल प्रहरी को दबोच लिया। राजस्थान हाईकोर्ट प्रशासन ने एक सौ बावन न्यायिक अधिकारियों के तबादले किए। रजिस्ट्रार जनरल की ओर से जारी आदेश के अनुसार जिला जज संवर्ग के अधिकारी अरुण कुमार बेनीवाल को जिला एवं सत्र न्यायाधीश मेड़ता, अनु चौधरी को सत्र न्यायाधीश भ्रष्टाचार मामलात विशेष कोर्ट अलवर, वीरेंद्र प्रताप सिंह को किराया अपीलीय ट्रिब्यूनल जयपुर महानगर प्रथम में पीठासीन अधिकारी भूपेंद्र कुमार मीना को अतिरिक्त जिला एवं सत्र न्यायाधीश संख्या जीरो दो बारह, जगदीश कुंतल को अतिरिक्त जिला एवं सत्र न्यायाधीश खैरवाड़ा उदयपुर तथा देवेंद्र सिंह पंवार को अतिरिक्त जिला एवं सत्र न्यायाधीश संख्या तीन चित्तौड़गढ़ में लगाया गया है। अजमेर में बुजुर्ग महिला को बंधक बनाकर लूट की वारदात सामने आई है। नकाबपोश बदमाश घर में घुसा और चाकू की नोक पर महिला के हाथ बांध दिए। बाद में पैंतीस हजार रूपए नकदी लेकर फरार हो गया। कुछ देर बाद महिला ने अपने हाथ को खोलकर पुलिस को इसकी सूचना दी। अलवर गेट थाना पुलिस ने पीड़ित महिला की शिकायत पर जांच शुरू कर दी है। मेयोलिंक रोड निवासी मीरा कश्यप ने बताया कि वह एसबीआई दिल्ली ब्रांच से रिटायर्ड है। करीब दो हज़ार छह से अजमेर में रह रही है। इसके साथ ही उसकी छोटी बहन भी घर में रहती है, लेकिन बीमार होने के चलते वह बेड रेस्ट पर थी। राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने युवाओं से अपील करते हुए कहा कि उन्हें रतन टाटा की शख्सियत से प्रेरणा लेकर उनके मूल्यों को अपने जीवन में उतारकर स्वयं को बेहतर बनाने का प्रयास करना चाहिए। श्री गहलोत ने शुक्रवार को सोशल मीडिया के माध्यम से कहा कि श्री रतन टाटा की शख्सियत इतनी बड़ी है कि देश भर में आम जन को उसकी मृत्यु पर दुख का अनुभव हुआ। उनका व्यक्तित्व केवल व्यापार तक सीमित नहीं था। चकाचौंध भरी व्यावसायिक दुनिया में श्री रतन टाटा अपनी सादगी के साथ रहे। उनकी शख्सियत प्रेरणादायी थी। टाटा समूह ने परोपकार के कार्यों में दुनिया के सबसे बड़े उद्योगपतियों से ज्यादा व्यय किया है। जयपुर में मौसम का मिजाज बदलने से गुरुवार देर शाम आई बरसात से कृषि उपज मंडी यार्ड में खुले में रखी बाजरे की करीब दस हजार बोरी यानी सवा करोड़ का जिन्स भीग गया। इससे व्यापारियों में रोष है। इधर मंडी कार्यालय में कृषि विपणन बोर्ड के उप निदेशक महिपाल सिंह की मौजूदगी में सवा तीन घंटे चली वार्ता भी बेनतीजा खत्म हो गई। मंडी व्यापारी विनय डंग्यांश व पवन देयन ने बताया कि एक अक्टूबर को उनका माल नीलामी के बाद पल्लेदारों ने बोरियों में भर तो दिया था, लेकिन माल के उठाव से पहले पल्लेदार बोरियों में भरे माल को मंत्री यार्ड में खुले में छोड़कर हड़ताल पर चले गए। इसके बाद माल ज्यों का त्यों रखा हुआ था। इस बीच गुरुवार देर शाम बरसात होने से उनका मंडी में पड़ा करीब सवा करोड़ का माल भीग गया।
बाड़मेर शहर के श्री पाबूजी राठौड़ सर्किल पर लगे ट्रांसफार्मर में ट्रक घुस गया। ट्रांसफार्मर खड़ी स्कूटी पर गिर गया। गनीमत यह रही कि उस समय नजदीक कोई नहीं था और लाइट भी कटी हुई थी। इससे बड़ा हादसा टल गया। हादसे के बाद लोगों की भारी भीड़ जमा हो गई। वहीं लोग ट्रांसफार्मर से गिर रहे तेल बोतलों में भरने लगे। सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची। डिस्कॉम की टीम भी मौके पर पहुंचकर लाइट दुरुस्त करने का काम शुरू किया। स्थानीय लोगों का कहना है कि सुबह करीब आठ से नौ बजे ड्राइवर की लापरवाही से एक ट्रक महावीर सर्किल पर डिस्कॉम के ट्रांसफार्मर के अंदर घुस गया। टक्कर के बाद पोल टूट जाने से ट्रांसफार्मर के पास खड़ी स्कूटी पर गिर गया। भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ईस्ट इंडिया सम्मेलन को संबोधित किया। गौरतलब है कि ईस्ट इंडिया सम्मेलन की अध्यक्षता पाने वाले लाओस के प्रधानमंत्री के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सम्मेलन को संबोधित किया है। यह सम्मान पाने वाले पीएम मोदी पहले नेता हैं। सम्मेलन में आसियान देशों में भारत की अहमियत के बारे में बताया गया। सम्मेलन के दौरान पीएम मोदी की इस बात के लिए भी तारीफ हुई क्योंकि पीएम मोदी ने सबसे ज्यादा बार ईस्ट एशिया सम्मेलन में भाग लिया है। जोधपुर के सालावास गांव से गुजर रही सीएनजी गैस पाइपलाइन शुक्रवार सुबह अचानक लीकेज हो गया। लीकेज के बाद पाइपलाइन से गैस तेजी से बाहर निकलने लगी, जिससे गांव में दहशत फैल गई। घटनास्थल के पास ही पुल का निर्माण का काम चल रहा था। वहां मौके पर मौजूद लोग लीकेज पाइप से दूर भागे और पुलिस को सूचना दी गई। जानकारी के बाद विवेक विहार व बोरानाडा थाना पुलिस का जब्ता मौके पर पहुंचा। गैस कंपनी की टीम भी मौके पर पहुंच गई। करीब आधे घंटे तक गांव में गैस फैलती रही। अब टीम की ओर से लीकेज को बंद करने का प्रयास किया जा रहा है। राशन कार्ड में ई केवाईसी की अंतिम तिथि को बढ़ा दिया गया है। अब वंचित उपभोक्ता 30 नवंबर 2024 तक ई केवाईसी भरवा सकेंगे। पहले ये अंतिम तिथि 30 अक्टूबर थी, जिसे बढ़ाकर अब 30 नवंबर तक कर दिया गया है। उसके बाद भी ई केवाईसी नहीं कराने पर सदस्य का नाम योजना से हट जाएगा, उसे गेहूं नहीं मिलेगा। झुंझुनू जिले की बात करें तो यहाँ अभी तक 80 प्रतिशत ई केवाईसी पूरी हो चुकी है। खाद्य सुरक्षा में चिन्हित तेरह लाख पचास हजार में से दस लाख लोगों ने ई केवाईसी करा चुकी है। जिला रसद अधिकारी ने कपिल झाझड़िया ने बताया कि ई केवाईसी की अंतिम तिथि बढ़ाकर 30 नवंबर तक कर दी गई है। जोधपुर में आज नवरात्रि पर्व को लेकर होम अष्टमी मनाई जा रही है। मंदिर और घरों में हवन पूजा के साथ ही माता की विशेष पूजा अर्चना की गई। घरों में कन्याओं का पूजन कर उन्हें भोजन प्रसाद करवाया गया। इसके साथ ही पिछले नौ दिन से चले आ रहे नवरात्र महोत्सव का भी आज अंतिम दिन है। हालांकि तिथि में उतार चढ़ाव के चलते कल दोपहर तक नवमी रहेगी। इसके पश्चात शाम को दशहरा। ऐसे में कई लोगों ने अपने नवरात्र व्रत का पारण भी आज किया। पंडित सत्यनारायण शर्मा ने बताया, आज होम अष्टमी और नवरात्रि तिथि दोनों मनाई जा रही है। जिन लोगों ने आज अखंड नवरात्र किया है वह आज व्रत का पारणा कर सकते हैं। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे बड़ी खबरों के साथ।
सांध्या मोटर टाइम्स की मीडिया पार्टनरशिप में sriganganagar में इस बार लगने जा रहा है प्रॉपर्टी बिल एक्सपो और ये लगेगा अग्रवाल ट्रस्ट हनुमानगढ़ मार्ग बालाजी धाम के पास sriganganagar में 18 से 20 अक्टूबर को शुक्रवार, शनिवार और रविवार को प्रातः 10 से रात्रि 8 बजे तक। प्रॉपर्टी बिल्ड एक्सपो में इस बार दिवाली में बरसेगा धन और साथ ही करवा चौथ के अवसर पर महिलाओं के लिए 18 से 20 अक्टूबर तक मेहंदी लगाने की भी निःशुल्क व्यवस्था की गई। इस एक्सपो में श्रीगंगानगर शहर व अन्य शहरों में प्रॉपर्टी, मकान, दुकान, कोठी खरीदने और बेचने का मिलेगा आपको एक ग्रीन अवसर। और एक्सपो में आने वाली महिलाओं के लिए बिल्कुल फ्री में मेहंदी लगाई जाएगी और इस एक्सपो में मिलेगा आपको अपने मनपसंद की प्रॉपर्टी खरीदने का और बेचने का भी मौका। इस एक्सपो में एंट्री बिल्कुल निःशुल्क रहेगी, तो जल्दी जल्दी आइए और विजिट कीजिए इस property build expo. Thank you so much for watching. धन्यवाद।